वीडियो शुरू हो चुकी है, लाइव शुरू हो चुका है। तो आज हम विशुद्ध मनुस्मृति तीसरा अध्याय, पेज नंबर 120 और इसके जो श्लोक हैं 47 तक हम पढ़ चुके हैं। और 47 में ये आया था और उससे पहले का जो हमने पढ़ा था उसमें ये था कि किस प्रकार से ब्रह्मचर्य में रहना चाहिए, किस प्रकार से उसके बाद में विवाह करना चाहिए, किन किन लड़कियों से विवाह करना चाहिए, किन किन लड़कों से विवाह करना चाहिए, किसको किससे विवाह करना चाहिए, विवाहों के प्रकार, कितने प्रकार के विवाह होते हैं और उसमें कौन से प्रकार के विवाह अच्छे होते हैं और कौन से विवाह अच्छे नहीं माने गए हैं। इस प्रकार से विवाह के बाद में विवाहेतर जो विवाह के उपरांत स्त्री और पुरुष संबंध ये यहाँ पर चल रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है युग्म अर्थात रजोदर्शन से लेकर के समसंख्या की रात्रियों छठी, आठवीं, दसवीं, द्वादशी, चतुर्दशी और षोडशी में समागम करने से पुत्र उत्पन्न होते हैं और विषम संख्या वाली अर्थात पांचवी, सातवीं, नौवीं, पंद्रहवीं रात्रियों में समागम करने से लड़की उत्पन्न होती है। इसलिए पुत्र की इच्छा रखने वाले पुरुष स्त्री ऋतुकाल के रजोदर्शन समाप्त होने पर समरात्रियों में स्त्री पुरुष आपस में समागम करें। जिनको पुत्र की इच्छा हो वो छठी, आठवीं, दसवीं, बारहवीं, चौदहवीं, सोलहवीं और ये छह रात्रि हुई, और जिनको पुत्री चाहिए, कन्या चाहिए वो पांचवी, सातवीं, नौवीं और पंद्रहवीं ये जो रात्रि होती हैं इनमें समागम करे संतानोत्पत्ति के लिए, तो उनको यथोचित जो उनकी इच्छा है वो संतान प्राप्ति होगी। अब जहां तक हमने देखा है कि आजकल की जो साइंस है, जिन पुरुषों के शुक्राणु नहीं बनते हैं तो जब उनको फर्टिलाइज कराते हैं और क्या बोलेंगे इसको, स्पर्म डोनर से लेकर के, तो जो स्त्री होती है यानी कि जो वधू है उसको चौदहवें दिन यानी कि सम दिवस में ही अधिकतर जो परखनली से अंडाणु और शुक्राणु को मिलाते हैं डॉक्टर, वो तकरीबन तकरीबन चौदहवां दिन देखते हैं, सम दिन देखते हैं, ताकि पुत्र प्राप्ति हो। तो इस प्रकार से यदि हम आज की साइंस को और सृष्टि के आरंभ से चली आ रही मनुस्मृति को <coughs> मैच करें तो आप ये देखिए कि इसमें कितना बड़ा विज्ञान है, कितनी बड़ी साइंस है। ये ऋषि ने उसी समय आपको बता दिया है कि यदि आपको पुत्र प्राप्ति करनी है तो क्या करना है और पुत्री प्राप्ति करनी है तो क्या करना है। आगे बढ़ते हैं। पुरुष के अधिक सामर्थ्यशाली शुक्र होने पर पुत्र और स्त्री बीज के अधिक सामर्थ्यशाली होने पर कन्या हो जाती है। यह भी आवश्यक नहीं है बहुत सारी चीज़ों में। और समान सामर्थ्य होने पर नपुंसक अथवा लड़का लड़की का जोड़ा और दोनों के बीज ना होने पर अल्प सामर्थ्य वाला होने पर गर्भ ही नहीं ठहर जाता, वो गर्भ गिर जाता है। अर्थात स्त्री और पुरुष दोनों का जो वीर्य है, रज है, वो यदि स्ट्रांग नहीं है तो बच्चा क्या होता है, पहले दूसरे तीसरे मंथ में ही वो गिर जाता है, अर्थात गर्भ ठहर नहीं पाता है, बीच में ही मर जाता है। तो इस वजह से ऋषि ने बताया है कि वीर्य पुष्ट होना चाहिए तभी संतानोत्पत्ति करें, अन्यथा ना करें। उसका बीच में ही ह्रास हो सकता है, जिससे कि स्त्री को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ हो सकती हैं, बढ़ सकती हैं। पचासवें श्लोक में कहते हैं कि पूर्वोक्त जो ऊपर बताए गए हैं वो जो छह रात्रियों में और इससे भिन्न शेष दस रात्रियों में से किन्हीं आठ रात्रियों में स्त्रियों को छोड़ने वाला अर्थात उनसे समागम न करने वाला व्यक्ति ब्रह्मचर्य आश्रम से भिन्न अर्थात ग्रह गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भी ब्रह्मचारी ही रहता है। क्या कह रहे हैं कि जो पुरुष या जो स्त्री आपस में जो छह रात्रि बताई गई हैं, जो रजोदर्शन की हैं, और उनसे आगे भी फिर जो आठ रात्रियाँ हैं, आगे के आठ दिन और छोड़ दें, यदि उनमें समागम नहीं करते हैं तो वो व्यक्ति, वो स्त्री और वो पुरुष गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भी ब्रह्मचारी के समान ही हैं। अर्थात इसके कहने का अर्थ क्या हुआ कि स्त्री और पुरुष को बेकार में ही, व्यर्थ में ही अपने ओज की हानि नहीं करते रहना चाहिए। अपने जैसे कि शादी भी हुई तो शादी में अधिकतर फोकस इस बात पे रखें कि जब भी हम समागम करें तो संतान उत्पत्ति के लिए ही करें, अन्यथा बेकार में एवं ही व्यर्थ में ही अपने ओज का व्यर्थ ना करें।
आगे बढ़ते हैं। इक्यावनवा श्लोक है, कन्या के बुद्धिमान पिता को चाहिए कि वह कन्या के विवाह में थोड़ा सा भी शुल्क, मोल या धन ना ले, क्योंकि लोभ में आकर शुल्क लेने पर निश्चय ही वह मनुष्य संतान को बेचने वाला कहलाता है। अर्थात स्त्री पुरुष अपने बच्चों की शादी करते समय कुछ भी पैसे का लेन देन ना करे, क्योंकि इस प्रकार से यदि कोई भी लेन देन करता है तो वह अपनी संतान को बेचने का काम करता है। अब ये देखिए कि भारतवर्ष में अब कितना दहेज चलता है, लेकिन दहेज को आज की तारीख में सब कहते हैं कि ये एक सामाजिक बुराई है, सामाजिक बुराई है, लेकिन क्या कोई कम करने के लिए कार्य करता है? आज हिंदुओं में दिखावे के नाम पर इतना ज़्यादा दहेज चलता है, और जो बिल्कुल ख़त्म है, जिनकी परिवार की आमदनी भी इतनी अच्छी नहीं है, वो लोग भी कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दहेज दे सकें। लेकिन मनुस्मृति इस विषय में बिल्कुल क्लियर एंड कट बोलती है कि किसी भी प्रकार से पैसे आदि का लेन देन नहीं करना चाहिए। इस प्रकार से अगर हम करते हैं तो यह संतान को खरीदने अथवा बेचने का कार्य होगा। आगे बावनवें श्लोक में कहते हैं, जो वर के बांधव यानी कि माता पिता बहन भाई आदि संबंधी मोहात यानी कि मोह या तृष्णा के वशीभूत होकर कन्याओं के धनों को कन्या पक्ष की सवारी या वस्त्रों आदि को ग्रहण कर उनका उपभोग करके जीते हैं, वे पापी लोग नीच गति को प्राप्त होते हैं, अर्थात उनका पतन हो जाता है। जो लड़के वाले जो लड़के वाले लड़की के घर से ही आएगा हमारे लिए सब कुछ, ऐसा सोच के बैठते हैं, और उसके घर से जो भी आए, मतलब चाहे वो कपड़ा हो, आभूषण हो, वस्त्र हो, गाड़ी हो, आजकल तो गाड़ियों का बड़ा प्रचलन है कि जो इस चीज को लेता है वो अधोगति को प्राप्त होता है, अर्थात उसका पतन अति शीघ्र ही हो जाता है, वो नष्ट हो जाता है। जो अपने घर की बहू के घर से ही मेरा सब सामान आएगा, उसी को मैं ओढ़ूँगा, पहनूँगा, खाऊँगा, पीऊंगा, ऐसी इच्छा रखता है, ऐसे लोग जल्दी ही खत्म हो जाते हैं। अब आप बताइए कि कहाँ किस धार्मिक ग्रंथ में आपको ये सारी चीजें लिखी हुई मिलेंगी? और यदि मनुस्मृति के ऊपर संपूर्णतया कोई भी पालन करके चले तो ये पूरी भारत ही नहीं पूरा विश्व आज स्वर्ग हो जाए। लेकिन अपनी जो छिछली ओछी राजनीति है, उसको चमकाने के लिए कुछ लोगों ने केवल विरोध के लिए मनु महाराज का विरोध करना है। क्योंकि यदि मनु महाराज की कही हुई बातों पर लोग चलने लगे तो फिर इनकी दुकानदारी बंद हो जाएगी। बहुत सारे पंडों की दुकानदारी बंद हो जाएगी, बहुत सारे मुल्ला मौलानाओं की दुकानदारी बंद हो जाएगी और बहुत सारे भीमवादियों की भी दुकान बंद हो जाएगी। तो इस वजह से मनुष्य मात्र के लिए जो आदेश है, शुरुआत से ही जो आदेश है मनुष्य मात्र के लिए, वो यही है कि आपने केवल और केवल ये कार्य करना है, स्त्री और पुरुष, कन्या और बालक, इनका केवल विवाह करना है। उनके लिए अत्यंत आवश्यक हो तो उसमें भी गाय और बैल आदि को देने को कहा गया है, अन्यथा और कुछ भी नहीं कहा गया है। बिल्कुल साधारण विवाह होना चाहिए, ऐसा मनु महाराज कहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। कुछ लोगों ने आर्ष विवाह में बैलों के जोड़े का शुल्क रूप में लेने का कथन किया है, वह अनुचित है, झूठ है, क्योंकि इस प्रकार चाहे थोड़ा अथवा अधिक वह धन का लेना देना तो हो ही गया, वह निश्चय से ही बेचना ही कहलाएगा। अर्थात यहाँ पर देखिए, अभी मैंने आपको बताया था कि कुछ लोग होते हैं जो गाय या बैल दे देते हैं। मनु महाराज कह रहे हैं कि यहाँ पर गाय और बैल भी नहीं देना है, क्योंकि ये भी अपनी संतान को बेचना है। तो ऋषि नीचे कहते हैं, कुछ भी ना ले देकर दोनों की प्रसन्नता से विवाह होना ही आर्ष विवाह कहलाता है। तभी वो पवित्र विवाह होगा जब उसमें कुछ भी लेन देन ना हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चौवनवा श्लोक क्या कहता है? कन्या के पिता आदि या संबंधी जिन कन्याओं के विवाह के लिए वर पक्ष से शुल्क नहीं लेते, अर्थात वर पक्ष से विवाह के बदले साथ में बिना कुछ धन के लिए विवाह कर देते हैं, इस प्रकार का विवाह कन्याओं को बेचना नहीं कहलाता। ऐसे विवाह वास्तव में कन्याओं का पूजा सत्कार यानी कि सम्मान करना ही कहलाता है। कन्याओं के प्रति वास्तव में स्नेह प्रदर्शित करता है। देखिए आगे भी कितनी अच्छी बात कही गई है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो विवाह के समय पुरुष यानी कि जो वर है, वर वाले से ले लेते हैं, वधु वाले, लड़की वाला पैसे ले लेता है, कई बार रख लेता है। तो कह रहे हैं कि इस प्रकार से भी ना करें, लड़का ही ले ऐसा नहीं है, लड़की वाले भी ना ले, कई बार ऐसा हो जाता है तो वो भी ना करें। जो इस प्रकार से नहीं करता, अर्थात बिना लेन देन के विवाह करते हैं, असल में वो ही कन्यादान करते हैं, वो ही उस अपनी बेटी का सम्मान करते हैं, सत्कार कर रहे हैं। शादी नहीं, वो बिल्कुल उसका सम्मान है, सत्कार है। आगे बढ़ते हैं। पचपनवें श्लोक में कहा है कि अपना बहुत कल्याण चाहने वाले पिता माताओं को और भाइयों को, पति और पत्नी के भाइयों को चाहिए कि इन स्त्रियों के अर्थात पुत्री, बहन, पत्नी, भाभी आदि को आदर सत्कार दे और वस्त्र आभूषण आदि से सुभूषित करें। यानी कि पिता, भाई, पति और देवर को योग्य है कि अपनी ही कन्या, अपनी बहन, अपनी पत्नी, अपनी भाभी आदि को, अपनी माँ को, स्त्रियों को, जितनी भी हमारे घर की हैं, उनको बहुत अच्छे तरीके से आराम से बिठाएँ, उनको भोजन आदि करवाएँ और इसमें उनको वस्त्र दें, भोजन दें, आभूषण दें, उनको खुश रखें। अब ये देखिए कि यहाँ पर भी कहीं कुछ भी गलत बात नहीं कही गई है। ये नहीं कहा है कि मेरे घर की महिलाओं को, औरतों को तेरे घर की यानी कि लड़की के घर वालों के कपड़े आएँगे तो वे पहनेंगी। नहीं, लड़की वालों को चाहिए कि वो अपने परिवार की महिलाओं का वस्त्र आभूषण आदि से ख्याल रखे और अपनी सभी स्त्रियों को खुश रखें, उनको वस्त्र आभूषण पहना के रखें। वर वाले को चाहिए कि वो अपने की जितनी भी स्त्रियाँ हैं उन सबको खुश रखें। एक दूसरे को लेने देने की बात नहीं कही गई है। अर्थात संपूर्णतया दहेज प्रथा का विरोध मनु महाराज ने किया है। मैं बीच में टोकना चाहूँगा, कुछ लोग कीचड़ की तरह हर जगह पहुँच जाते हैं, पीहू आर्य जी, तो इस वजह से इन लोगों का जवाब ना दें, क्योंकि यदि हम इनको सब कुछ बता देंगे तो भी ये यहाँ कीचड़ी फैलाएँगे। पिछले नौ क्लासेस से ये लोग सुन रहे हैं, लेकिन ये इतने गलीच होते हैं कि इनको हमारी बात नहीं सुननी होती है। जो इनके बाप दादा लिख करके मनुस्मृति गए हैं, ये उसी को पढ़ेंगे। ये विशुद्ध मनुस्मृति में बार बार दिखाता हूं, ये व्यक्ति इस पुस्तक को नहीं लेगा, इसको ना पढ़ेगा, इसलिए इनका अपना प्रोपेगेंडा है, इनकी अपनी राजनीति है, छिछली राजनीति इस देश को गर्त में ले जाने की। इनको चलाने दीजिए, आप लोग पढ़ते रहिए, इनके कमेंट्स को बिल्कुल इग्नोर करके पढ़िए, क्योंकि दोस्तों ऋषि काल में भी जब यज्ञ होते थे, हवन होते थे, तो ऐसे बहुत सारे मलेच्छ आते थे। कोई खून डालता था, कोई हड्डी डालता था। ऋषियों ने कभी अपने यज्ञ के कार्य नहीं रोके, वो कंटिन्यू अपने कार्य करते चले गए। वो कार्य ना करते तो फिर तक्षशिला, नालंदा और ये बड़ी बड़ी जो यूनिवर्सिटीज थी ये ना बनती, हम इतनी तरक्की ना करते। इसलिए आगे बढ़ते हैं। अभी छप्पनवा श्लोक में हम पहुँचते हैं और ये सबसे प्रसिद्ध श्लोक है पूरी मनुस्मृति का। पढ़कर सुनाता हूं। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवताः, यत्र तास्तु न पूज्यन्ते सर्वास्तत्र फलाः क्रियाः। अर्थात जिस कुल में नारियों की पूजा अर्थात आदर सत्कार होता है, निश्चय ही उस कुल में दिव्य संतान, दिव्य गुण, दिव्य भोग प्राप्त होते हैं। जहाँ इनका आदर सत्कार नहीं होता है, अर्थात अनादर होता है, उत्पीड़न होता है, उस कुल में गृहस्थ संबंधी सब क्रियाएँ निष्फल हो जाती हैं। गृहस्थ संबंधी सब क्रियाएँ निष्फल हो जाती हैं, अर्थात स्त्रियों की प्रसन्नता और सम्मान के बिना गृहस्थ में गुणी संतान, सुख, शांति, सफलता, उन्नति नहीं हो पाती है। जिस कुल में नारियों की पूजा यानी कि उनका आदर सत्कार होता है, और ये आदर सत्कार अभी बताया गया, यदि विवाह आदि है तो विवाह में अपनी स्त्रियों को अच्छे से उनको वस्त्र आभूषण आदि दे करके खूब अच्छे से उनको खुश रखें। कभी दूसरे पक्ष के ऊपर नियत ना रखें कि वहाँ से हमको मिलेगा। और इतनी अच्छी अच्छी बातें भी कोई व्यक्ति नाच सुन करके अपने दिमाग से बनाए हुए प्रोपेगेंडा पर यहाँ आकर कुत्तों की तरह यदि भौंकेगा तो उस पर ध्यान नहीं देना है। हमें बहुत अच्छी अच्छी बातें भी मनुस्मृति में आगे आएँगी, हम उनको पढ़ेंगे, आप केवल उनके ऊपर ध्यान दें। अब देखिए, इतनी अच्छी बात कही गई है। पहले कहा गया था केवल उसी से विवाह करे जो आपके दिमाग से बिल्कुल मैच करती हो, आपके जैसी पढ़ाई पढ़ी हो। दूसरा कहा गया रति क्रिया अर्थात समागम केवल अपनी ही पत्नी से करें। और तीसरा कहा गया केवल एक ही स्त्री से विवाह करें। फिर कहा गया कि जिससे भी विवाह करे उसका सम्मान करे, आदर करे, सत्कार करें और साथ ही साथ अपने घर की सभी स्त्रियों का आदर सत्कार करें। इतनी शानदार बातें आपको कहीं से लेकर तक भी आपको पढ़ने को नहीं मिलेंगी। और जब ये संस्कार हमारे बचपन से बच्चों में गिरते थे वो बचपन से इन चीज़ों को पढ़ते थे तो बताओ कि हमारा समाज कितना उत्कृष्ट रहा होगा। हमें इस बात का दुख होता है कि बीच में आने वाले पंडे पुजारियों ने अपने फायदे के लिए, अपने लाभ के लिए बहुत सारी मिलावटें की और जितनी मिलावटें उन्होंने नहीं की, उतनी मिलावटें उनसे भी ज़्यादा मिलावटें वामपंथियों ने की और उनसे भी ज़्यादा मिलावटें मुसलमानों ने की और उनसे भी ज़्यादा कुप्रचार आजकल के उन भीमवादियों ने की है जिनकी राजनीति केवल और केवल मनु महाराज के ऊपर टिकी हुई है। तो इसलिए हमको अपना जो अच्छी चीज़ें हैं उनको ही सामने रखना है। बाकी मक्खी जो होती है वो गंध पर ही बैठती है और वो भी वो गंध जो वहाँ पर हो भी नहीं। ये खुद ही गंध डालते हैं और उसी पर ही खुद ही बैठ जाते हैं। हम पढ़ाएँगे, आपको सब चीज़ें बताएँगे, ध्यान से आप इनको पढ़ते जाइए। सत्तावनवें श्लोक में कहा है, जिस कुल में स्त्रियाँ अपने अपने पुरुषों के उत्पीड़न, उनके द्वारा किए गए वैश्यागमन, अत्याचार, दुर्व्यवहार, व्याभिचार आदि से दोषों से शोकातुर रहती हैं, वो कुल शीघ्र ही समाप्त हो जाता है। और जिस कुल में स्त्रीजन पुरुष के उत्तम आचरण से खुश रहती हैं, प्रसन्न रहती हैं, वो कुल सर्वदा ही बढ़ता रहता है। अब देखिए, कुछ गंध मचाने वाले लोग ये कहते हैं कि मनुस्मृति में वैश्यागमन के बारे में लिखा है, देवदासी प्रथा के बारे में लिखा है, जबकि ये देवदासी प्रथा उनकी खुद की देन है, लेकिन मढ़ दी जाती है मनु महाराज के ऊपर। मनु महाराज ने उस विषय में कहीं नहीं लिखा। मनु महाराज यहाँ पर साफ स्पष्ट लफ्जों में लिख रहे हैं कि कभी भी पर स्त्री गमन नहीं करना चाहिए, वैश्यावृत्ति नहीं करनी चाहिए, व्याभिचार नहीं करना चाहिए। सदा सर्वदा अपनी पत्नी के साथ हमेशा एक जो पवित्र रिश्ता है उसमें रहना चाहिए, उसको निभाना चाहिए, उसका निर्वहन करना चाहिए। और जो ऐसा करते हैं उनका परिवार सदा सर्वदा के लिए खुश रहता है। और जो ऐसा नहीं करते, जिनकी पत्नियाँ इस चीजों को लेकर के दुखी रहती हैं, वो कुल का कुल ही समाप्त हो जाता है। अब बताओ, स्त्रियों को कितना मान, कितना सम्मान यहाँ पर दिया गया है। इतना कोई व्यक्ति, कोई दीन वाला, कोई कल्ट वाला सोच भी नहीं सकता। उनकी किताबें हवा हवाई में आपको पता है, चार चार बीवी, ग्यारह ग्यारह बीवी के लिए लिखा गया है। स्त्री को माले गनीमत कहा गया है, स्त्री को खेती कहा गया है कि उसमें जितना चाहे हल चलाओ। तो इसलिए इसलिए इन बातों को सदा ध्यान रखना चाहिए कि हमारे ऋषियों ने हमको कितना अनुपम ज्ञान दिया है, उसको हमने ग्रहण करना चाहिए। आगे कहते हैं, इस कारण से परिवार में असत्कृत अर्थात निरादर और तिरस्कार प्राप्त करने वाली स्त्रियाँ जिन घरों को श्राप दे देती हैं, अर्थात क्रोधित होकर कोसती हैं और अनिष्ट करने को उद्यत हो जाती हैं, तब वे कुल सभी प्रकार से सामूहिक विनाश करने वाली भयंकर दुर्घटना से जैसे सब एक साथ ही नष्ट हो जाते हैं, वैसे वे कुल भी नष्ट भ्रष्ट हो जाया करते हैं। अर्थात जिस कुल में स्त्रियों को बहुत ज़्यादा परेशान किया जाएगा और वो फिर कोसेंगी, उनको बहुत बुरी बुरी दुर्भावना के साथ में बातें कहेंगी, वो कुल के कुल ही नष्ट हो जाते हैं। आगे, इस कारण से अपनी नित्य समृद्धि सफलता चाहने वाले मनुष्यों को सत्कार के अवसरों पर और उत्सवों यानी कि प्रसन्नता आदि के अवसरों पर स्त्रियों का आभूषण, वस्त्र, खान पान आदि से सदा आदर सत्कार करना चाहिए, अर्थात उन्हें प्रसन्न संतुष्ट रखना चाहिए। इस कारण ऐश्वर्य की इच्छा रखने वाले पुरुषों को योग्य है कि सत्कार के अवसरों पर अपनी पत्नियों को खुश रखें। अपनी पत्नियों को खुश रखो, ये बात महाराज हर बार कह रहे हैं। कभी भी उनका दिल ना दुखाओ, कभी उनको परेशान ना करो, कभी भी पर स्त्री गमन ना करो, कभी भी अपने चरित्र को ना गिराओ। केवल और केवल पूरी श्रद्धा और पूरी पवित्रता अपनी पत्नी में रखो। और जब जब कोई ऐसा अवसर आता है, जैसे कि विवाह आदि का जिक्र चल रहा था, तो अपनी पत्नी हो, चाहे भाभी हो, चाहे बहन हो, बेटी हो, माँ हो, उनको सुंदर सुंदर वस्त्र आभूषण आदि अवश्य दिलाएँ, ताकि उनकी नज़र दूसरे के सामान पर भी ना रहे। भाई फिर देखता है कि हाँ, ये तो हमने तो बहुत ही आ, मतलब हमारे पास तो ऐसे कपड़े भी नहीं हैं जैसे कि दूसरों ने पहन रखे हैं। इस प्रकार की भावना उनके मन में ना आने दे। आगे चलते हैं, कहते हैं जिस कुल में निरंतर पत्नी के व्यवहार से पति संतुष्ट रहता है, उसी प्रकार से पति के व्यवहार से पत्नी भी संतुष्ट रहती है, उसी कुल का कल्याण निश्चित होता है। अब मुझे बताइए कि क्या यहाँ मनु महाराज ने सवर्ण के लिए कहा है, एस सी एस टी के लिए कहा है, ओबीसी के लिए कहा है, मुसलमानों के लिए कहा है, यहूदियों के लिए कहा है, या क्रिश्चियंस के लिए कहा है, बौद्ध के, जैन के, किसके लिए कहा है?
भाई, मनुष्य मात्र की बात चल रही है, मनु महाराज मनुष्यों के लिए लिख कर गए हैं, किसी एक जाति, मत, पंथ, संप्रदाय के लिए नहीं लिख करके गए हैं। यदि कोई भीमवादी भी होगा, यदि वो अपनी पत्नी को खुश नहीं रखेगा तो उसकी पत्नी उससे खुश नहीं होगी, उसका परिवार भी खुश नहीं रहेगा। ये क्लियर एंड कट बात है, ये सार्वभौमिक सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। इसलिए इसलिए मैं मना करता हूं कि किसी भी व्यक्ति को गलती से भी यहां पर अनाप शनाप नहीं लिखना चाहिए, अनाप शनाप दुर्भावना के साथ में नहीं बोलना चाहिए। लेकिन कुछ होते हैं जो लातों के भूत होते हैं, लात लगे बिना मानते नहीं हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे ऋषि कहते हैं इकसठवें श्लोक में, यह मनोवैज्ञानिक और शारीरिक सत्य है कि निश्चय ही यदि स्त्री संतुष्ट प्रसन्न ना रहे तो वह पुरुष को भी संतुष्ट प्रसन्न नहीं रख सकती। परिणाम स्वरूप पुरुष की असंतुष्टि से कामोत्पत्ति न होने से प्रजनन क्रिया में प्रवृत्ति न होती है और उससे संतान भी नहीं होती है अथवा स्वस्थ श्रेष्ठ संतान नहीं होती। अतः स्त्री की प्रसन्नता प्रथमतः आवश्यक है। जो स्त्री सदा सदा ही रोती रहती हो, दुखी रहती हो, परेशान रहती हो, रोती झींकती रहती हो, अभावों में जीती हो, अभावों में रहती हो, ऐसी स्त्री यदि गर्भ से है तो उसका बालक भी वैसा ही पैदा होगा। इसलिए कहा है मनु महाराज ने, प्रत्येक स्त्री को खुश रखे, प्रसन्न रखे, प्रसन्न चित्त रहे। बहुत सारी बातें हैं, वो साइंटिफिक है, मनोवैज्ञानिक हैं, और इन चीज़ों को बहुत गहराई से देखते हुए ऋषि ने ये सब बातें लिखी हैं। आप लोग भी अपने जीवन में इन सब बातों का ध्यान रखें। आगे ऋषि लिखते हैं बासठवें श्लोक में, स्त्री की प्रसन्नता से उस संपूर्ण कुल में प्रसन्नता आ जाती है। स्त्री के अप्रसन्न या शोकग्रस्त होने पर घर में कुछ भी प्रसन्नतादायक नहीं लगता, अर्थात परिवार में प्रसन्नता का वातावरण स्त्री की प्रसन्नता पर ही निर्भर करता है, अन्य किसी की भी नहीं। देखो, यदि आपकी स्त्री प्रसन्न है, चाहे वो माँ हो, चाहे वो बहन हो, बेटी हो, कोई भी आपके घर में जो स्त्रियां हैं, वो यदि प्रसन्न नहीं है तो पूरा का पूरा परिवार प्रसन्न नहीं रह सकता। और वो खुश हैं तो पूरे परिवार को वो खुश करके ही रखते हैं। छोटी छोटी बच्चियां आपने देखी होंगी, छोटी छोटी चीज़ों से ही खुश हो जाती हैं। वो अपने पिता को देखने से ही खुश हो जाती हैं। अपनी माता को कार्य में थोड़ा सा हाथ बटाएं तो कितना अच्छा लगता है। और वो बच्ची फिर जब चहकती हैं वो जब पूरे घर में चहकती हैं, खिलखिलाती घूमती हैं तो कितनी अच्छी लगती हैं। अब वो बच्ची चाहे हिंदू की हो, चाहे मुसलमान, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, दलित, सवर्ण, ओबीसी, एसटी एसटी, किसी की भी हो, सबकी एक ही बात है। इसलिए मनु महाराज ने जाति विशेष के लिए नहीं, अपने बच्चों के लिए लिखा, और सब उनके बच्चे हैं, चाहे वो मुसलमान ही क्यों ना हो, वो भी मनु महाराज की ही संतानें हैं। अब कोई संतान अपने बाप को ही गाली देने लग जाए तो उसमें हम तो कुछ नहीं कर सकते। हमको अपने बुजुर्गों का, अपने पूर्वजों का अपमान नहीं करना है, हमें अपने पूर्वजों का मान करना है। इसलिए अब नेक्स्ट आता है पंच महायज्ञ विषय, जिसको हम कल लेंगे। हम पहुंच चुके हैं 126 पेज पर। कल हम 67 श्लोक से पढ़ना आरंभ करेंगे। और सब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपनी बहन बेटियों के साथ में शेयर करें। इस वीडियो का स्त्रियों के द्वारा देखा जाना अत्यंत आवश्यक है। चलिए सीधे बैठते हैं, तीन बार ओम का उच्चारण करके आज की कक्षा को यहीं पर समाप्त करते हैं। ओ ओ ओम। शुभ रात्रि।